नमस्कार दोस्तों, मैं आप लोगों को सोना बनाने का बहुत ही आसान और सरल उपाय बताने जा रहा हूं, जिसके माध्यम से आप लोग जितना चाहें उतना सोना बना सकते हैं। मित्रों, आपको तो पता ही होगा कि हम अपने चैनल के माध्यम से इसी तरह की सोना तथा चांदी बनाने के प्राचीन प्रयोग लाते रहते हैं। साथ ही साथ आपके लिए आयुर्वेदिक औषधि एवं तांत्रिक औषधि तथा तांत्रिक साधनाएं जैसी अनेकों प्रकार की जानकारी आपके लिए लाते रहते हैं, जो आपके ज्ञान में वृद्धि करता है। हमारे चैनल का उद्देश्य है आपको प्राचीन काल की जानकारी से अवगत करवाना, साथ ही साथ आपके ज्ञान में वृद्धि कराना। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं सोना बनाने का बहुत ही आसान प्रयोग। मित्रों, मैं आपको एक ऐसी चमत्कारी वनस्पति के बारे में बताऊंगा जिसके द्वारा कोई भी मनुष्य आसानी से सोना बना सकता है। यह प्रयोग इतना आसान है कि कोई भी मनुष्य अपने घर पर आजमा सकता है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं सोना बनाने का बहुत ही सरल और अद्भुत प्रयोग। मित्रों, यह प्रयोग प्राचीन काल में बहुत ज्यादा प्रयोग में लाया जाता था, लेकिन किसी कारणवश इस ज्ञान के लोप हो जाने के कारण आजकल लोगों को इस बारे में बहुत कम जानकारी है कि औषधियों के माध्यम से भी सोना बनता है। लेकिन बहुत सारे लोगों को यह जानकर हैरानी होगी और उन्हें ताज्जुब भी होगा तथा उन्हें मजाक भी लगेगा कि क्या फालतू की बात है कि क्या कभी औषधियों से सोना बनता है। तो दोस्तों, मैं उनकी जानकारी के लिए बता देना चाहता हूं कि औषधियों के माध्यम से सोना बनता है। जी हाँ दोस्तों, औषधियों तथा अन्य जो धातुएं होती हैं उनको मिला करके हम सोना बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आज हम आपको अपनी इस वीडियो में बहुत ही अद्भुत एवं दिव्य प्रयोग बताने जा रहे हैं, जिसके माध्यम से आप लोग जितना चाहे उतना सोना बना सकते हैं। और अगर आप लोग इसमें सफल हो जाते हैं तो दोस्तों आपको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता, यानी कि आपकी आर्थिक तंगी दूर हो जाएगी और आप लोगों के पास अच्छा खासा पैसा आ जाएगा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं सोना बनाने का वह प्रयोग और पूरी जानकारी और इसमें कौन-कौन सी सामग्री चाहिए सोना बनाने के लिए, पूरी जानकारी दूंगा इस वीडियो में। तो आप सभी से पहले से अनुरोध करता हूं मित्रों, इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा अगर आप सोना बनाना सीखना चाहते हैं तो। वैसे दोस्तों, मैं सात आठ दिनों से अपने चैनल पर वीडियो नहीं डाल पा रहा हूं, जिसकी वजह से मैं आप सभी से क्षमा चाहता हूं कि आप लोगों को समय पर जानकारी उपलब्ध नहीं करा पाया। इसके लिए दोस्तों आप सभी से दिल से क्षमा मांगता हूं। कोई गलती हो तो मुझे दोस्तों क्षमा करें। तो दोस्तों आपके लिए मैं फिर से सोना बनाने की जानकारी लेकर के आया हूं। साथ ही साथ सोना बनाने के बाद, जी हाँ दोस्तों, कहने का मतलब है कि सोना बनाने की जानकारी देने के बाद आपको चांदी बनाने का भी प्रयोग बताऊंगा, जो आपके ज्ञान में अद्भुत वृद्धि करेगा। तो दोस्तों सोना बनाने के लिए सबसे पहले आपको जो धातु चाहिए वो धातु का नाम है तांबा। जी हाँ दोस्तों, आपको शुद्ध तांबा धातु चाहिए। और दोस्तों इसके साथ ही आपको दोस्तों कुंदरू चाहिए। जी हाँ, जंगली कुंदरू चाहिए जिसका स्वाद कड़वा होता है। जी हाँ दोस्तों, आपको कड़वा कुंदरू का बेल चाहिए, ठीक है। और दोस्तों आपको आसानी से ये मिल जाएगी, लेकिन दोस्तों जो कुंदरू कड़वा नहीं होता है उससे सोना नहीं बनता है। तो दोस्तों आपको जंगली कुंदरू चाहिए, लाल बीजों वाला, ठीक है, यानी इसकी बेल चाहिए। और दोस्तों इसके इसके जो कुंदरू की जो बेल है लाल तथा कड़वी जो कुंदरू की जो बेल है इसको आपको प्राप्त करना है। इसके पांचों भाग लेने हैं, जड़, पत्ती, तना, फल, फूल, ठीक है। और दोस्तों इसको ला करके धो करके इसका रस निकाल करके रख लेना है। और फिर दोस्तों आपको जो है शुद्ध तांबा धातु चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आपसे बार बार अनुरोध कर रहा हूं कि आप, आप जो है इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा तभी समझ में आएगा, अन्यथा कुछ समझ में नहीं आएगा। मित्रों आपको जैसा कि मैंने बताया कि आपको कड़वे कुंदरू का जो बेल है उसके पंचांग का रस चाहिए ताजा, तथा आपको शुद्ध तांबा धातु चाहिए। शुद्ध तांबा धातु लाइए और दोस्तों इसके बाद आप उसको पिघला लीजिए। और पिघलाने के बाद दोस्तों इसमें जो है कुंदरू के पंचांग का रस डालिए और अच्छे से दोस्तों इसको पाक करिए। पाक करने के पश्चात दोस्तों यानी कि पकाइए, और वो भी मध्यम आंच में, ठीक है। और दोस्तों यह क्रिया आपको लगातार तीन से चार घंटा करना है। और ऐसा देखेंगे कि दोस्तों ये जो तांबा है शुद्ध सोने में तब्दील हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, यह सोना अपने आप में बहुत ही अद्भुत हो जाएगा जब दोस्तों आप तांबे के पिघले हुए लिक्विड में, जी हाँ दोस्तों, आप तरल तांबे में जब आप इसके रस को डालेंगे तो तांबा शुद्ध सोने में तब्दील हो जाएगा। और दोस्तों फिर चाहे दोस्तों आप इसे अपने प्रयोग में ला सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं चांदी बनाने का प्रयोग। चांदी बनाने के लिए आपको शुद्ध रांगा धातु चाहिए। जी हाँ दोस्तों, शुद्ध रांगा धातु चाहिए। और मित्रों जो रांगा या तांबा बाजार में मिलता है इसको प्रयोग में नहीं लाया जा सकता, लेकिन अगर शुद्ध है तो प्रयोग में लाया जा सकता है। अगर ये चीजें शुद्ध होंगी तभी सोना बन पाएगा, अन्यथा सोना नहीं बन पाएगा। तो दोस्तों आपको इस चीज का विशेष ध्यान रखना है, शुद्ध सामग्री का प्रयोग करिएगा तभी आपको उस हिसाब का लाभ मिल पाएगा। तो मित्रों आपको अब मैं चांदी बनाने का प्रयोग बताने जा रहा हूं। इसके लिए आपको शुद्ध रांगा धातु चाहिए। जी हाँ, और दोस्तों शुद्ध रांगा धातु को आपको ला करके उसको भी आपको क्या करना है, पिघला लेना है। पिघलाने के पश्चात दोस्तों उसमें भी दोस्तों आपको जो है इस कड़वी कुंदरू का जो बेल है इसके पंचांग का रस जो है इसमें मिलाना है। और दोस्तों आप देखेंगे मात्र कुछ घंटों में ही जो जो रांगा धातु है ये शुद्ध चांदी में तब्दील हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, शुद्ध चांदी बन जाएगा। और दोस्तों आप जो है आसानी से इसका प्रयोग कर सकते हैं, आभूषण बनवा सकते हैं और आप चाहें इसको आसानी से बेच भी सकते हैं और अच्छा खासा मुनाफा कमाया जा सकता है। लेकिन दोस्तों सोना तथा चांदी बनाना इतना आसान नहीं है, इसमें आपको बहुत ही ध्यान देना है और सारी सामग्री शुद्ध लेनी है। जी हाँ दोस्तों, यह प्रयोग जो मैं आपको बता रहा हूँ स्वर्ण तंत्र नामक पुस्तक से बता रहा हूँ। मित्रों, कई लोगों को जो मैंने ये सोना तथा चांदी बनाने का प्रयोग बताया है, कई लोगों को मजाक लगेगा लगेगा, किंतु दोस्तों ये बात सत्य है, क्योंकि दोस्तों इसके जानकार आजकल बहुत कम मिलते हैं और ये प्राचीन जानकारियां आजकल ये शास्त्रों में तथा अन्य दिव्य ग्रंथों में सिमट कर रह गई हैं। इस पे दोस्तों शोध होना चाहिए। यह एक जांच का विषय है, यह एक शोध तथा रिसर्च का विषय है, जिससे कि आज के वैज्ञानिक भी जो है इन सब का प्रयोग करके सोना बना सकते हैं। तो खैर दोस्तों, हम इन सब में ना जाते हुए हम अपने टॉपिक पे आते हैं कि दोस्तों कोई भी मनुष्य चाहे इस प्रयोग को आसानी से करके एक बार अपनी किस्मत आजमा सकता है, क्या पता उसका भाग्य साथ दे जाए। लेकिन दोस्तों इसमें सारी सामग्री शुद्ध चाहिए और बहुत ही ज्यादा ध्यान देना पड़ता है बारीकी के साथ, ठीक है। और साथ ही साथ दोस्तों इसमें बराबर आंच लगनी चाहिए, तभी आप लोग आसानी से सोना बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर फिर भी किसी के मन में कोई सवाल हो तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम ऐसी ही रहस्यमय जानकारियां लाते रहते हैं जो आपके ज्ञान में वृद्धि करती है। वैसे तो दोस्तों सात आठ दिन से मैं अपने चैनल पर वीडियो नहीं डाल पाया, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूं। लेकिन दोस्तों अगर आप, आप लोग चाहते हैं कि मैं अपने चैनल के माध्यम से ऐसी ही वीडियो लाता रहूं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए और वीडियो को भी लाइक कर लीजिए, ताकि आप सभी हमसे जुड़ जाएं और भविष्य में जब भी हम कोई जानकारी लेकर के आएंगे उसका संकेत आप सभी को समय पर प्राप्त होगा, जो कि आपके ज्ञान में वृद्धि करेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको यह जानकारी पसंद आई होगी और ऐसी रहस्यमय जानकारियां पाने के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लें कि जब भी हम नई वीडियो लेकर आए उसका संकेत आप सभी को समय पर प्राप्त हो जाए। तो दोस्तों आपने वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा दूसरों के साथ।